Hello my lovely viewers, welcome again to tadka with style. और आज हम बनाएंगे ग्वारपाठे की फली का instant achar. यस, आप इसे अचार की तरह यूज़ कर सकते हैं, आप इसे सब्जी की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही पौष्टिक सब्जी बनने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह इतनी लंबी लंबी ग्वारपाठे की फलियां होती है और नेट पे आप सर्च करिए इसके कितने फ़ायदे होते हैं। तो इसको अच्छे से धो लेना है और फिर इस तरह आगे से इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करते जाना है। तो यस, एलोवेरा फ़ायदेमंद होती है, उसकी फलियां भी उतनी ही फ़ायदेमंद होती हैं। और ये एलोवेरा हमारी तैयार हो गई है। तो इसी सर्दी के मौसम में ये अवेलेबल होती हैं अबंडेंस में, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और बच्चों को भी ये बेहद पसंद आएगा। तो यहाँ हमने लिया है दो चम्मच सरसों का तेल। तो यह सरसों के तेल में ही अगर आप इसकी सब्जी अचार बनाएंगे तो ऑसम टेस्ट आएगा। और साथ ही इसमें डाली है राई और सौंफ। सो, सरसों का तेल थोड़ा गर्म होने में टाइम लगाता है, तो अच्छे से गर्म करके ही राई और ये सौंफ डालनी है। बट टेस्ट जो इसका आएगा गाइस वो आपको बनाकर ही पता चलेगा, तो ज़रूर से इसे ट्राई करिएगा। और अब इसमें हम डालेंगे हमारे ये ग्वारपाठे की फलियाँ। तो ये जो instant achar है वो हाथों हाथ आप बनते ही यूज़ कर सकते हैं और लगभग दो ही मिनट में ये तैयार हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। ये देखिए इस तरह हमने इसे मिक्स कर दिया है और अब इसमें डालेंगे वही tadka with style के टेम्पटिंग मसाले। तो दो चम्मच भरकर हमें लाल मिर्च डालनी है। तो यस, थोड़ा चटपटा होगा जब भी इसमें मज़ा आएगा। और साथ ही इसमें डालेंगे हम सॉल्ट। तो नमक के बिना तो स्वाद अधूरा ही रहता है, तो स्वाद अनुसार डालिए सॉल्ट, अच्छे से मिक्स करिए और रंगत के लिए डालिए इसमें हल्दी। Friends, सर्दियों की कई सारी रेसिपीज हम अपलोड कर चुके हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बिना कड़वाहट के मेथी लड्डू तो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। और यहाँ हमने डाला है एक चम्मच भर के अमचूर। तो यस, राई अपनी खटाई छोड़ेगी, पर इंस्टेंट बना रहे हैं तो अमचूर आपको ज़रूर से डालना है। तो बस मसाले मिलने तक ही हमें इसे पकाना है, क्योंकि ये जो हमारी फलियां हैं वो इसमें कच्ची कच्ची रहनी चाहिए, तभी इसका ओरिजिनल टेस्ट आएगा। तो इसी तरह आप भी बनाइएगा। तो ये हमारा सर्दियों वाला ठंड वाला टेस्टी instant achar तैयार है। और अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो तेल को गर्म कीजिए, फिर ठंडा करिए और इसमें दूसरे अचार जैसे डालते हैं उसी तरह डाल लीजिए। तो फिर मिलेंगे यही tadka with style पर। Till then, life is beautiful. Bye bye.